तो हाय दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ आधार कार्ड का न्यू अपडेट आ गया है। आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, आप अपने आधार कार्ड का नेम चेंज कर सकते हैं, आप अपने आधार कार्ड को लॉक अनलॉक भी कर सकते हैं, आप अपने आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से वेरीफाई भी कर सकते हैं। तो आज तो आज मैं इसी के बारे में बताया हूँ दोस्तों। और इससे पहले अनिल टेक के चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन घंटे को प्रेस करना, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो आपको इस प्रकार का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूं। अगर आप क्रोम ब्राउजर पर जाके डायरेक्ट आप सर्च करते हो थोड़ा प्रॉब्लम होगा, क्योंकि मेरे साथ भी हुआ है, तभी मैं लिंक के जरिए आपको बता रहा हूँ। इसके बाद वेबसाइट ओपन हो गया है, आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप अपना आधार कार्ड लॉगिन कर लेना है इसमें। अगर आप अपना नहीं चाहते हैं तो दूसरे का भी कर सकते हैं जिसके आधार कार्ड को आप चेंज करना चाहते हैं।
हैं।
और आपको एक बात और बता देता हूं कि आप किसी का भी इसमें आधार कार्ड को लॉगिन करते हो, इसका ही आप चेंज कर सकते हो। अगर आप अपने आधार कार्ड को लॉगिन करना चाहते हो तो आप अपने आधार कार्ड को चेंज कर सकते हो। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। आप देख सकते हैं इसमें आधार कार्ड का नंबर डालना है। ऊपर वाले में आप देख सकते हैं इसमें आधार कार्ड का नंबर डालना है। इसके बाद आपको कैप्चर कोड आएगा, इस कैप्चर कोड को इसमें इंटर करना है, इसमें आपको डालना है। अगर आपको कैप्चर कोड समझ नहीं आ रहा है तो इस पर आपको क्लिक करना है, कैप्चर कोड चेंज हो जाएगा। इस पर आपको क्लिक करते जाना है। अगर आपको समझ आ जाता है कैप्चर कोड तो आपको इस पर डाल देना है। इसके बाद आपको सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जिस जो आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है इसी नंबर से आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, इसको आपको इसमें डाल देना है। इसके बाद आपका आधार कार्ड इससे लॉगिन हो जाएगा। इसके बाद आप अपने आधार कार्ड को चेंज वगैरह कर सकते हो। तो मैं इसको बैक कर लेता हूं। अगर आप लॉगिन भी करोगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, अगर आप नहीं करोगे तो भी इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अगर आप अपने आधार कार्ड को चेंज करना चाहते हो तो आपको लॉगिन करना ही पड़ेगा, तभी आप अपने आधार कार्ड को चेंज कर सकते हो। तो मैं आपको जूम करके थोड़ा से आपको बताता हूँ इसके बारे में। तो फर्स्ट ऑप्शन पर आप देख सकते हो आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो लॉगिन करके। इसके बाद आप देख सकते हैं ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड, तो इसमें आधार का पीवीसी कार्ड ऑर्डर कर सकते हैं। इसके बाद नीचे तरफ आप देख सकते हैं एक और ऑप्शन है check Aadhaar PVC card order status. इसमें इसका समय देख सकते हो कब इसका ऑर्डर किया था। इसके बाद आप एनवायरनमेंट का जांच कर सकते हैं, अपडेट कब आ रहा है इसको आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं लोकेशन आप पता कर सकते हैं, आपके आसपास में कोई आधार सेंटर केंद्र है या नहीं, इसको आप पता कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। इसके बाद आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। इसके बाद आप खोई हुई आईडी या भूली हुई आईडी को आप पता कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। इसके बाद इसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी को वेरीफाई कर सकते हैं इस पर क्लिक करके।
इसके बाद आप अपना आधार कार्ड को वेरीफाई कर सकते हैं। इसके बाद अपना वी I D generate कर सकते हैं इस पर क्लिक करके, सोलह अंकों का जो आधार नंबर होता है इसको। इसके बाद आप अपना आधार कार्ड को इसमें लॉक भी कर सकते हैं, अनलॉक भी कर सकते हैं। दो ऑप्शन आपको मिल जाएगा इस पर क्लिक करने के बाद। तो आज मैं इसी के बारे में बताया हूं दोस्तों, और वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के पास शेयर करना। Thanks.